वेल्कम बैक नूतना पार्लोमेंट बावन प्रारम वेडिकल कोन साथ नहीं पड़ालाई चुदाँ ये भवन विकास और विरासत का अध्भुत संगम है एक तरफ यहां सुरक्षा और सुविधा के लिए स्मार्ट फीचर्ज और स्मार्ट एक्सेस की विवस्था है वही भारत की प्राचीन कलाओं का अध्भुत एक ही करण भी है तो नया भवन आत्म निर्भर भारत के निर्मान का गवा बनेगा पुराने संसत भवन में देश की आवशक्ताओं की पूर्ती के लिए काम हुआ तो नये भवन में 21 सदी के भारत की आकांचाय पूरी की जाएगी नये भारत के आत्म विश्वास को बढ़ाता विकसित भारत के संकल्प को गती देता ये है हम भारतियों का संसत भवन आज का ये दिन महत्वपून है माननिये प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी ने एक नया इतहास रचा है पूर्व की कई सरकारों ने नय संसत भवन की आवशक्ता पर चर्चा की थी माननिये प्रधान मंत्री ने इस पर विचार किया और नय भारत के निर्मान की अपनी दूर दर्शिता के साथ उन्होंने नय संसत भवन का निर्मान कराया जो हमारी विरासत और परमपराओं को आधुनिकता से जोडती है ये नई सनरचना लगभग 69,000 श्रम वीरों के योगदान से बनाई गई है माननिये प्रधान मंत्री ने राश्ट्र की ओर से उनका आभार प्रकट किया है 75 वर्ष पहले की स्वतंत्रता की भावना को पुनर जीवित करते हुए माननिये प्रधान मंत्री ने आज तमिल नाड के आधी नमों से सेंगोल को स्विकार किया है सेंगोल राश्ट्र के लिए न्याय बून और निश्पक्ष शासन का स्मरण कराता है सेंगोल तमिल शब्द से मई से लिया गया है जिसका अर्थ है नीती परायनता इसके शीर्ष पर न्याय के प्रतीक अवित्र नंदी अपनी अचल द्रिष्टी में विराजित है ये वही सेंगोल है जिसे श्री जवाहरलाल नहरू ने 14 अगस्त 1947 की रात को थिरुवा वड़तुरई आदिनम से एक अनुष्ठान के माध्यम से सुईकार किया था जिसका आयोजन भारतीय सभ्वेता के अनुसार किया गया था उसके बाद इस पवित्र सेंगोल को यथोचित सम्मान और स्थान न मिल सका जो मिलना चाहिए था कहानी मुर्ती है तमिलनाड के काची पुरम की ओर जहां पूजनिये काची मठ का आसन है 15 अगस्त 1978 मठ के 68 प्रमुक परमपावन श्रीचंद्र शेकरिंद्र सरस्वती स्वामी गर्ल जो महापेरियवा अर्थात प्रभुद जैष्ट के रूप में जाने जाते हैं वे सेंगोल व्रितांत को स्मरन करते हुए अपने अनुयाई डॉक्टर आर्थ सुब्रमनियम से इसका वरनन करते हैं जिसे उन्होंने अपनी किताब में स्थान दिया है महापेरियवा ने बताया कि स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर सेंगोल ने एक महत्वपून भूमिका निभाई थी हमारे दिहास की किताबों में यह तथ्य अवश्य होना चाहिए था लेकिन गत कई वर्षों में कहीं भी इसका उलेख नहीं किया गया है एक बार इस अद्भुत्सन स्मरन के सार्वजनिक होने पर थमिल मीडिया व प्रकाशनों ने इसे अपने संपादनों और वेबसाइटों में वरियता दी माननिये प्रधान मंत्री एक परंपरा गत प्रतीक की खोज में थे तक पस्चात सेंगोल ने उनका ध्यान आकर्शन किया उन्होंने इसकी जाच करवाई जिसका प्रमान मीडिया विश्लेशनों और पुस्तकों में मिला आखिरकार सेंगोल की खोज पूरी हुई यह एतिहासिक सेंगोल इलाहबाद संग्राले में मिला ये चोला सामराज्य से चली आ रही हमारी भारतिय सब्वेतागत प्रता है चोला सदियों तक हमारे उप महादेब के अग्रणी सामराज्यों में से एक थे सबसे महत्वपून बात ये है कि सेंगोल के प्राप्त करता के पास न्यायपून और निश्पक्ष रूप से शासन करने का आदेश होता है जिसे तमिल में आने कहा जाता है इस विचार से माननिय प्रधान मंत्री प्रभावित हुए उनके अनुसार जनता के लिए चुने गए लोगों को इस आदेश को कभी नहीं भूलना चाहिए उन्होंने यह निश्चे किया कि इस अद्वीतिय प्रतीक को अमरित काल के प्रतिभिंब के रूप में अपनाया जाना चाहिए ताकि राश्ट्र अनन्त संभावनाओं से परिपूर्ण रहे सेंगोल को आज सुभा संसद में उसके सुयोग्य स्थान पर स्थापित किया गया यह सभी के लिए भारत सरकार के न्याय पूर्ण और निश्पक्ष शासन के अटूट संकल्प का स्मरन कराता है इस दिर्दा के साथ भारत विश्वगुरू के रूप में अपना यतोचित स्थान ग्रहन करने की योर बढ़ रहा है